दोस्तों, चैप्टर के शुरू में ही हम लेडी एल्मिसिया को देखते हैं, जो रिमरू के खास शेफ मिस्टर योशिदा से एक रिक्वेस्ट कर रही है कि वो अवार नवार उन्हें थालियन में केक्स और पेस्ट्रीज भेज दिया करें। अब दोस्तों, इस शेफ का नाम है काउरू योशिदा, जो ओरिजिनली जापान से है और कुछ वक्त पहले ही वो किसी तरह किसी वजह से इस दुनिया में टेलीपोर्ट होकर यहाँ आ गया। इससे पहले वो इंग्रासिया में यूकी कागुरा और हिनाटा साकागुची के सपोर्ट से एक होटल चलाता था और बाद में इसे लेडी एल्मिसा का भी सपोर्ट मिलने लगा। हालांकि एम्प्रेस तो चाहती थी कि वो डायरेक्टली थालियन ही शिफ्ट हो जाए, जिसके लिए एम्प्रेस ने उसे ढेर सारे पैसे भी ऑफर किए थे, मगर मिस्टर योशिदा ने एम्प्रेस के हर ऑफर को नकार दिया और अब वो टेम्पस शिफ्ट हुआ है फेस्टिवल से कुछ ही दिन पहले। अब क्योंकि थालियन एम्प्रेस योशिदा के खाने की बहुत बड़ी फैन है और योशिदा ने उनके ऑफर्स को भी नकार दिया था, तो इस वजह से एम्प्रेस के पास और कोई रास्ता नहीं था उन्हें पर्सनल रिक्वेस्ट करने के अलावा, जिसे मिस्टर योशिदा मान लेते हैं एक स्पेशल फेवर के रूप में। दोस्तों, जब एम्प्रेस ने अपनी खुशियों को थोड़ा कंट्रोल किया तब वो रिमरू को याद दिलाती है कि आज फेस्टिवल का आखिरी दिन था, जिसका मतलब ये है कि फाइनली कल ही के दिन रिमरू को मर्चेंट्स का उधार चुकाना है। और रिमरू भी जानता है कि कल जो भी उन्हें उनकी मदद करने की एक्टिंग करेगा वही होगा असली गुनहगार, जिसने मर्चेंट्स को करेंसी के मामले में बहलाया हुआ है। और रिमरू एल्मिसिया को ये प्रॉमिस भी करता है कि जो भी इसके पीछे होगा वो उसे ऐसा सबक सिखाएगा जिसे वो जिंदगी भर नहीं भूलेगा। मगर एल्मिसिया रिमरू को याद दिलाती है कि वो बंदा जो कोई भी होगा याद रखना कि वो सिर्फ एक पपेट होगा जो किसी के ऑर्डर पर यहाँ आया है। दोस्तों, फाउंडर्स फेस्टिवल की आखिरी रात को टेम्पस में लोगों के लिए आउटडोर पार्टी का इंतजाम किया गया है, जहां हम देख सकते हैं कि लोग मौज के साथ गाने गा रहे हैं, नाच रहे हैं और अच्छा अच्छा खाना भी खा रहे हैं। और आए हुए सभी मेहमान फेस्टिवल की तारीफ करने में ही लगे हुए हैं, फिर चाहे वो टेक्नोलॉजी हो, कॉन्सर्ट हो या फिर टूर्नामेंट हो। और इस पैनल से हमें पता चलता है कि रिमरू ने अपनी ज़िंदगी को कुछ इसी तरह इमेजिन किया था और वो कोशिश करेगा कि उसे ऐसे दिन बार बार देखने को मिले। फिर दोस्तों, दूसरे दिन सुबह सुबह रिमरू ने रिगड़ को ट्रैफिक की समस्या को हल करने के लिए काम पर लगा दिया है, क्योंकि रिमरू नहीं चाहता कि लोगों को फेस्टिवल के बाद भी टेम्पस की ओर से कोई परेशानी हो। जिसके बाद वो अपने ह्यूमन फॉर्म में ट्रांसफॉर्म होता है, क्योंकि वो जानता है कि और काम है जो उसे अभी पूरे करने बाकी है। फिर दोस्तों, अगले पैनल में मेयर मायस और रिगड़ को देखते हैं, जो वहां पर चिल्ला रहे मर्चेंट्स के ग्रुप को शांत करने की कोशिश कर रहे हैं और उनके साथ मेयर मायस का कोई दोस्त भी है जो पेशे से एक मर्चेंट है और वो मेयर मायस की रिक्वेस्ट पर यहाँ उनका साथ देने के लिए खड़ा है। और वो वहाँ चिल्लाते हुए मर्चेंट्स को समझाता है कि ये देश कहीं भागा नहीं जा रहा है, अब सबको अपनी पेमेंट्स मिल जाएंगी। अगर वो लोग चाहें तो वो उनकी payments ancient gold coins, IOU या फिर दूसरे सामान के बदले में भी ले सकते हैं। बट एज यूजुअल वो लोग अपनी जिद पर अड़े हुए हैं और कहते हैं कि हमें मॉन्स्टर नेशन पर भरोसा नहीं है, आज उनकी करेंसी की वैल्यू है और अगर कल नहीं होगी तो उनका तो नुकसान हो जाएगा फिर। और इसीलिए वो लोग अपनी पेमेंट्स सिर्फ मॉडर्न करेंसी में ही लेंगे और वो कोई भी दूसरी करेंसी या अदर फॉर्म ऑफ पेमेंट स्वीकार नहीं करेंगे।
फिर दोस्तों वो बंदा आता है जिसका रिमरू और बाकी के लोग बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, यानी वो बंदा जिसने बाकी मर्चेंट्स के साथ मिलकर ये सारी प्रॉब्लम खड़ी की है सिर्फ डीमन लॉर्ड रिमरू का फेवर लेने के लिए। दोस्तों मिले म्यूज से, जो किंगडम ऑफ गैस्टॉन का ड्यूक है, यानी ये लीनियज से एक नोबल है और वो यहाँ रिमरू के लिए उनकी इन परेशानियों का हल लेकर आया है। वैसे तो रिमरू को भी नहीं पता कि ये ड्यूक है कौन और किंगडम ऑफ गैस्टॉन है कहाँ। तो डियाब्लो उसे बताता है कि किंगडम ऑफ गैस्टोन इंग्रासिया का ही एक कमर्शियल हिस्सा है, जिनके पास वैसे तो कोई पावर नहीं है पर लोकली इन्फ्लुएंस बहुत है इनका। अब ये सारा कुछ तो मर्चेंट्स के बीच का मामला है, तो रिमरू समझ नहीं पा रहा कि एक नोबल का मर्चेंट के लफड़े में आखिर काम क्या है। म्यूज ने आते ही मेयर माइल्स को इन सब की फुल पेमेंट करने के लिए कहा और वो भी वेस्टर्न काउंसिल के रेगुलेशंस को फॉलो करके। मगर जवाब में मेयर माइल्स दलील पेश करते हैं कि उनके ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक पेमेंट के लिए कस्टमरी मेथड्स या एक चीज़ के बदले दूसरी चीज़ लेने की बात लिखी गई थी, जिसे मर्चेंट्स ने भी एक्सेप्ट किया था। मगर म्यूज कहता है कि इंटरनेशनल ट्रेड आपसी भरोसे के साथ होती है और किसी को भी किसी पर भरोसा तब बैठता है जब वो अपने प्रॉमिस को पूरा करे। और वो मेयर माइल्स को चिल्लाकर चुप रहने के लिए कहता है और वो वहाँ खड़े मर्चेंट्स की ओर इशारा करते हुए कहता है कि इन्होंने टेम्पल्स के साथ व्यापार इसलिए किया क्योंकि इन्हें आपके देश पर भरोसा था और अब बहानेबाजी से इन्हें तो ऐसा ही लग रहा होगा कि आपने इनका भरोसा तोड़ा है और आपकी इन्हें उनके व्यापार की फुल पेमेंट करने की नीयत ही नहीं है। बट जब मेयर माइल्स ने म्यूज को कहा कि वो भी किसी प्रॉब्लम का सामना कर रहे हैं, तब म्यूज हल्की सी मुस्कुराहट के साथ उसे कहता है कि तो क्यों ना हम उसी प्रॉब्लम को पहले सॉल्व करते हैं। वो जानता है कि मेयर माइल्स किस प्रॉब्लम की बात कर रहे हैं और वो इस बारे में मेयर माइल्स के साथ प्राइवेट में बात करना चाहता है ताकि वो उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में उनकी मदद कर सके। और दोस्तों ये सुनकर रिमरू का शक यकीन में बदल गया, जिसके बारे में एम्प्रेस एल्मिसिया ने उसे वार्न किया था। रिमरू फिर वहां उस रूम में एंटर करता है और रिमरू की आवाज सुनकर सब लोग चौंक गए। जिसके बाद रिगर्ड डीमन लॉर्ड रिमरू को रिस्पेक्ट देने के लिए उन सभी मर्चेंट्स को अपना सर झुकाकर बैठने के लिए कहता है। जिसके बाद रिमरू रिगर्ड से कहता है कि ये लोग इंसान हैं तो इन्हें फॉर्मेलिटी या मॉन्स्टर्स के कस्टम्स को फॉलो करने की जरूरत नहीं है। दोस्तों रिमरू ने पहले ही देख लिया था कि इन मर्चेंट्स के बीच में कुछ जर्नलिस्ट बैठे हुए हैं, तो रिमरू इन्हें अपने बारे में कुछ भी उल्टा सीधा लिखने का मौका नहीं देना चाहता है। वो जानता है कि अगर रिमरू ने पेमेंट नहीं दी या किसी भी तरह जबरदस्ती करने की कोशिश की तो वो जर्नलिस्ट उस चीज को किसी स्कैंडल की तरह पेश करने में जरा सा भी वक्त नहीं लगाएंगे। उन्हें बस मौका चाहिए किसी भी खबर को ब्रेकिंग न्यूज बनाने का। और दोस्तों इन सब में वो जर्नलिस्ट भी मौजूद है जिसे डियाब्लो ने फालमुद में सेवन लुमिनारीज के हमले से बचाया था और अब वो डियाब्लो का दोस्त बन चुका है। जिसके बाद हम अगले पैनल में देखते हैं कि रिमरू किसी सच्चे राजा की तरह वट में अपनी जगह पर बैठता है। फॉर्मल ग्रीटिंग्स एक्सचेंज करने के बाद रिमरू म्यूज से पूछता है कि ये सारा कुछ मर्चेंट्स और टेम्पल्स के बीच की बात है, तो वो यहाँ पर क्या कर रहा है। जिसके जवाब में म्यूज कहता है कि कुछ मर्चेंट्स जो यहाँ पर व्यापार कर रहे थे वो उसके पास कंप्लेन लेकर आए थे, ये कहकर कि उनके अधिकारों को यहाँ अनदेखा किया जा रहा है और अपने हर सिटीजन की रक्षा करना एक नोबल होने के नाते उसका कर्तव्य है और इसीलिए वो यहाँ आया है बिचौला बन के।
जिसके बाद रिमरू उनके सामने नाटक करते हुए मेयर माइल्स से पूछता है कि यहाँ पर पंगा क्या है। और जब मेयर माइल्स ने भी उस नाटक को जारी रखते हुए सारी भसड़ बताई, तब म्यूज बीच में टेबल पर अपने हाथ को पटकते हुए इंटरनेशनल कमर्शियल लॉ का हवाला देते हुए कहते हैं कि ये लोग सिर्फ मॉडर्न करेंसी पर ही भरोसा रखते हैं, तो टेम्पस का ये फर्ज बनता है कि इनका भरोसा वो टूटने ना दे। रिमरू कहता है कि अगर इतनी सी बात थी तो इंटरनेशनल मीडिया को तुमने यहाँ पर क्यों बुला रखा है? क्या तुम लोगों को ये दिखाना चाहते हो कि देखो मॉन्स्टर्स ऐसा करते हैं जब आप उनसे इंटरनेशनल कानूनों को मानने के लिए कहते हैं। अब दोस्तों मैं चाहता हूँ कि आप लोग इस पूरी कन्वर्सेशन के दौरान रिमरू के एक्सप्रेशंस पर ध्यान दें। म्यूज अपनी सफाई में कहता है कि हम यहाँ मॉन्स्टर नेशन में आए हैं जिसे एक डीमन लॉर्ड रूल करता है। यहाँ मौजूद जर्नलिस्ट तो सिर्फ उनका इंश्योरेंस है। म्यूज अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहता है कि हम इंसान कमजोर हैं मॉन्स्टर्स के सामने, क्योंकि हमारी प्रजाति ही ऐसी है। वो नहीं चाहते कि कोई भी मॉन्स्टर उनकी इन कमजोरियों का फायदा उठाने की कोशिश भी करे, और इसलिए हमने रिपोर्टर्स बुलवाए ताकि वो लोग सो कॉल्ड न्यूट्रल रहकर परिस्थिति को ऑब्जर्व कर सकें। जिसके बाद दोस्तों वहाँ पीछे से भी सारे मर्चेंट्स की आवाज़ उठना शुरू हो जाती है। वो कहते हैं कि कमर्शियल गुड्स या आईओयूज फेयर ट्रेड नहीं है। अब क्योंकि ये मॉन्स्टर्स का देश है तो वो लोग सिर्फ मॉडर्न करेंसी पर भरोसा रखेंगे। जिसके बाद म्यूज रिमरू के करीब आता है और उसे धमकी देते हुए कहता है कि अगर रिमरू जबरदस्ती हमें चुप करने की कोशिश करेगा तो अगले दिन की हर न्यूज़पेपर की हेडलाइन में रिमरू और टेम्पस का नाम छपा होगा, जिससे पूरी दुनिया को ये पता चल जाएगा कि रिमरू की को एग्जिस्ट रहने वाली बात सिर्फ एक झूठ है, उसकी ऐसी कोई इंटेंशन ही नहीं है जैसी वो दुनिया भर में बताता फिरता है। फिर दोस्तों अगले पेज से हमें पता चलता है कि म्यूज रोसो परिवार के लिए काम करता है और उसी के ऑर्डर्स की वजह से वो यहाँ आया है ताकि वो किसी तरह रिमरू का विश्वास जीतकर उससे फेवर्स ले सके, जिसके बदले में रोसो परिवार उससे फाइव एल्डर्स की पोजीशन देंगे। और यहाँ पर जो मर्चेंट्स चिल्ला चिल्ला कर अपनी मांगे उठा रहे हैं वो भी उसी का किया करा है। और इतना सब करके अब उसे लगता है कि जो मिशन रोसो परिवार ने उसे सौंपा था वो मिशन पूरा करने में अब वो ऑलमोस्ट कामयाब हो चुका है। वो मन ही मन में ये सोचने लगता है कि रिमरू भले ही एक डीमन लॉर्ड हो, मगर उसके पास इतना एक्सपीरियंस नहीं है कि वो किसी मर्चेंट के दिमाग का सामना कर सके। उसे लगता है कि रिमरू उसके सामने एक छोटा बच्चा है जिसे कंट्रोल करना बड़ा ही आसान है। दोस्तों वो बड़ी बेशर्मी से रिमरू को कहता है कि वो अगर किसी फाइनेंशियल प्रॉब्लम में है तो वो उसकी मदद करने के लिए तैयार है, मगर वो अपनी बात पूरी करता उससे पहले रिमरू उसकी बात को काट कर कहता है कि उसे उसकी जरूरत नहीं है। और फिर अगले पैनल में हम गेल्ड को देखते हैं जो वहाँ उस रूम में मॉडर्न करेंसी की पूरी बिल्डिंगें बना कर लाया है, जिसे देखकर म्यूज का कुछ ये हाल था। जब गेल्ड ने बताया कि सारे कॉइन्स मिलाकर करीब चार हजार होते हैं तो तब म्यूज पगला गया। वो जानता है कि ये सारे इनफ है इन सभी मर्चेंट्स का उधार चुकाने के लिए। रिगर्ड और मेयर माइल्स उन सभी मर्चेंट्स को उनका उनका हिस्सा देने की शुरुआत करते उससे पहले म्यूज उन पर फ्रॉड का इल्जाम लगाते हुए कहते हैं ये सारे कॉइन्स असली नहीं हो सकते, तुम जानते हो ना कि काउंटरफिट करेंसी एक अपराध है। ये सुनने के बाद बेनीमारू, शियोन और डियाब्लो के चेहरे देखकर म्यूज की वहीं फट गई, मगर रिमरू उसकी बात का बुरा नहीं मानता है। उल्टा उसने तो उसे ये कहा कि उसे करेंसी को लेकर अगर कोई भी डाउट है तो वो खुद इसे देखकर चेक कर सकता है।
और दोस्तों म्यूज ने शायद ये एंटिसिपेट भी किया था, इसलिए वो अपने साथ एक ऐसे बंदे को लेकर आया है जो करेंसी असली है या नकली उसकी पहचान कर सके। और दोस्तों जब इस बात की पुष्टि हो गई कि ये सारे कॉइन्स जेन्युइन है, तो वहाँ पास ही में खड़े म्यूज ने उसे कुछ नकली कॉइन्स भी इन सब के अंदर मिक्स करने के लिए कहता है, ताकि वो वहाँ खड़े सभी रिपोर्टर्स के सामने हल्ला कर सके और रिमरू और मॉन्स्टर नेशन का नाम बदनाम कर सके। जिसके बाद रिमरू मेयर माइल्स से इन सभी मर्चेंट्स के पैसे वापस देने के लिए कहता है, ये कहकर कि इन सभी मर्चेंट्स को और इंतजार कराने की जरूरत नहीं है। जिसके बाद सभी की मौजूदगी में मेयर माइल्स और रिगर्ड ने मिलकर इन सभी मर्चेंट्स को उनके उनके पैसे दे दिए। अब म्यूज ने अपना पहले वाला प्लान फेल होता देख वो किसी तरह रिमरू को अपनी बातों में फंसाने की कोशिश करता है, ये कहकर कि मैं नहीं जानता कि आपने इतने सारे पैसों का इतने कम समय में इंतजाम कैसे किया, बट अगर आपको वेस्टर्न काउंसिल में एंट्री चाहिए तो मैं खुशी खुशी बिचौला बनकर आपका ये काम करवा सकता हूँ। दरअसल दोस्तों वो यहाँ अपने काउंसिल की अथॉरिटी का इस्तेमाल कर रहा है, क्योंकि वो किसी भी हाल में डीमन लॉर्ड रिमरू का फेवर लेना चाहता है। मगर उसका ये प्लान भी फेल हो गया जब रिमरू ने उसे मुस्कुराते हुए उसके ऑफर को लेने से साफ इनकार कर दिया, ये कहकर कि वो काउंसिल का मेंबर बने या ना बने उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि उन सब ने ये पहले ही डिसाइड कर लिया है कि हमारा देश भविष्य में एक बड़े इकोनॉमिक ब्लॉक का सेंटर बनेगा जिसमें वेस्टर्न काउंसिल का कोई भी काम नहीं होगा। ये सुनते ही म्यूज गुस्से से भर गया। उसे लगता है कि रिमरू यहाँ बैठे बैठे यूं ही फैसला नहीं कर सकता। उसने तो रिमरू को उसके मुंह पे अहंकारी कहकर संबोधित किया। रिमरू कहता है कि आप यहाँ फेस्टिवल के लिए आए थे ना, अगर आपने फेस्टिवल को ठीक से ऑब्जर्व किया होता तो आपको पता चलता कि हम सब यहाँ मिलकर एक टीम की तरह काम करते हैं ताकि हम किसी भी तरह अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर हो सकें, और हमें विश्वास है कि हम आज नहीं तो कल उस लक्ष्य को जरूर प्राप्त करेंगे। और हम इसमें वेस्टर्न काउंसिल को भी अलग नहीं रख रहे हैं, हम भी चाहते हैं कि हम वेस्टर्न काउंसिल के साथ मिलकर काम करें, बट काउंसिल अगर इस तरह काम करता है तो भूल जाओ। अगर बाहर के मर्चेंट्स को हमारे साथ काम करना है तो उन्हें फ्री यूनियन से आना होगा, जहां वो इंडिविजुअली दूसरे देशों के साथ मिलकर समझौता करेंगे अपनी अपनी ज़रूरत के हिसाब से, यानी कोई बिचौला नहीं। म्यूज कहता है कि आज शायद कहीं कोई गलती या मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी और वो काउंसिल से इस बारे में बात करके गलती को सुधारने पर जोर देगा। और जब दोस्तों रिमरू म्यूज की इन फालतू बातों से बोर हो गया तो तब वो उसे कहता है कि तुम यहाँ अपनी पोजीशन गंवा चुके हो। आज जो कुछ भी हुआ उसके बारे में यहाँ मौजूद सभी रिपोर्टर्स अपने अपने न्यूज़पेपर के आर्टिकल्स में उसके बारे में जरूर छापेंगे, जिससे जाहिर है कि उसकी छवि को भी नुकसान पहुंचेगा। फिर डियाब्लो का वो रिपोर्टर दोस्त वहाँ आगे आता है और सबके सामने बताता है कि म्यूज डीमन लॉर्ड रिमरू का नाम खराब करने के लिए कॉइन्स के बीच जानबूझकर नकली कॉइन्स डालने की कोशिश कर रहा था, मगर उस बंदे ने जो कॉइन्स को चेक कर रहा था उसने ऐसा करने से म्यूज को साफ इनकार कर दिया और ऐसा उस रिपोर्टर ने अपने कानों से सुना है। म्यूज फिर अपने घुटनों के बल बैठ गया, जिसे देखकर रिमरू भी समझ जाता है कि इसका भविष्य तो अब हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो गया और बहुत जल्द इसके खुद के लोग ही इसे धुतकारना शुरू कर देंगे, जो इसका अंत होगा। दोस्तों ये सब देखने के बाद वहां मौजूद सभी मर्चेंट्स अब रिमरू के जूते चाटने लगते हैं, क्योंकि उन्हें आइडिया है कि ये देश भविष्य में कितनी और नई अपॉर्चुनिटीज खोल के देगा बिजनेस करने के लिए। वो मानते हैं कि अब क्योंकि उन सबको अपने अपने पैसे मिल गए तो अब सब कुछ पहले जैसा हो चुका है। जिसके बाद वो लोग कहते हैं कि जब तक वो इंटरनेशनल रेगुलेशंस को फॉलो करेंगे तब तक उन्हें मॉन्स्टर नेशन से कोई कंप्लेंट नहीं होगी, और वो ये होप करते हैं कि आगे भी भविष्य में वो लोग टेम्पस के साथ ट्रेडिंग करते रहें।
यानी बेसिकली उनका ये कहना है कि जब तक कि उनकी मांगे पूरी होंगी तब तक वो टेम्पल्स के साथ बिजनेस करते रहेंगे और फिर जब ऐसा नहीं होगा तो फिर रिमरू से बिजनेस करना बंद कर देंगे। मगर रिमरू भी फुल तैयारी के साथ वहां आया हुआ है। वो उन सबसे कहता है कि आगे से वो उनके साथ अब बिजनेस नहीं करना चाहता है। रिमरू अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहता है कि देखो मेरे पास ज्यादा टाइम नहीं है तो मैं मुद्दे पर आता हूँ। आप लोगों ने अभी अभी कहा कि आपको हम पर भरोसा नहीं है और मैं जानता हूँ कि आप लोगों को ऐसा क्यों लगा। हम मॉन्स्टर्स हैं और आप श्योर नहीं थे कि हम आप इंसानों के बनाए गए नियमों पर चलेंगे या नहीं, और मुझे आपकी सोच से कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर विश्वास दोनों तरफ होना चाहिए। आप जो कहें वो हम मान ले, वो विश्वास नहीं होता। मेयर माइल्स जो एक इंसान है उसने खुद कितनी बार आप लोगों को हम पर भरोसा करने के लिए कहा, मगर आपने नहीं किया। आप लोग सिर्फ उसी के साथ बिजनेस करते हैं ना जिन पर आपको भरोसा हो, तो हम भी उन्हीं के साथ ट्रेडिंग करेंगे जिन पर हमें भरोसा है। हमारे ट्रेडिंग एग्रीमेंट के मुताबिक हमने आपको अपनी पेमेंट लेने के कई सारे ऑप्शन दिए जिस पर आप सभी ने अपने अपने हस्ताक्षर भी किए हुए हैं, और फिर बाद में आपने उसी एग्रीमेंट को मानने से इनकार कर दिया, ये कहकर कि आपको हम पर भरोसा नहीं है। मैं नहीं जानता कि आपने ये सब किसके कहने पर किया और ना मुझे वो जानने में कोई दिलचस्पी है, बट जो कुछ भी आज हुआ है उसे देखने के बाद मैं अब आप में से किसी को भी परमिट नहीं दूंगा आगे भविष्य में हमारे देश के साथ किसी भी तरह का कोई बिजनेस करने के लिए। जिसके बाद रिमरू वहां से उठकर चला जाता है और जाते जाते वो मेयर माइल्स से कहता है कि अब आगे का तुम देख लो। जिसके बाद दोस्तों हम देख सकते हैं कि वहां सभी मर्चेंट्स किस तरह से रिमरू के सामने ऐसा ना करने की भीख मांग रहे हैं। और दोस्तों मुझे लगता है कि एक लौता सेटिस्फाइंग मोमेंट था इस पूरे फेस्टिवल आर्क का। हालांकि फेस्टिवल आर्क अभी भी खत्म नहीं हुआ है, बट हम आगे की स्टोरी फिर किसी दिन कंटिन्यू करेंगे। तो दोस्तों आज के एक्सप्लेनेशन को मैं यहीं खत्म करूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर कर देना, नहीं अच्छी लगी तो डिसलाइक कर देना यार, चलेगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलूंगा अब आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।
I play Ruby cause she hoeing. Mr. Brownie birds, I'm flowing. Giga drain, my money growing. Give me brain war, total soaking. Squirtle squad, my boys in the ocean. Give me pussy and rubbing with lotion. We evolved and it caused a commotion. Hit the plug with them hyper potions.
Some hyper potion. Yeah, yeah, yeah. Johnny Grove, I'll hit you with a leaf.